क्या आप close range fight में हक देते हो?
नहीं।
अगर आप close range fight में हक देते हो तो फिर ये वीडियो आपके लिए है।
अच्छा।
बस इस वीडियो को पूरा देखना और इस वीडियो में हम जो कुछ भी बतलाएंगे उस चीज़ को ना आपको अपना ट्रेनिंग ग्राउंड में जाके प्रैक्टिस करना है और प्रैक्टिस करने के बाद आप बस बतलाना कि आप close range fight आपका इम्प्रूव हुआ या फिर नहीं। तो चलते हैं ट्रेनिंग ग्राउंड पे। तो भाई साहब हम आ गए हैं ट्रेनिंग ग्राउंड पे और ट्रेनिंग ग्राउंड में आने के बाद आपको एक गन लेना है। गन लेने के बाद आप एक्सटेंडेड मैक ले लो और एक्सटेंडेड मैक लेने के बाद आप आपका एमओ जो है ना वो ज़्यादा हो जाएगा। ज़्यादा होगा तो आप ज़्यादा फायर दोगे। और मेरा एक्सटेंडेड मैक लेने के बाद साइड में एक लेज़र देख रहे हो। लेज़र बेसिकली करने क्या वाला है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो ना, लेज़र लेने से आपका जो जो निशाना है क्रोसियर जहाँ पे है वहाँ पे लेज़र भी जा रहा है, तो पता चल जाएगा कि ये आपका क्रोसियर कहाँ पे कहाँ पे फायर हो रहा है, ये सब आपको पता चल जाएगा। और एक चीज़ हम आपको बतला रहे हैं, जिगल दे दे के फायर करना है हमेशा। जिगल close range में हमेशा जिगल दे के ही फायर करना है। और हाँ, विदाउट स्कोप इन किए ये स्कोप कभी मत खोलना। हाँ, ये स्कोप कभी मत खोलना क्लोज रेंज में। और जिगल का प्रैक्टिस कैसे करना है, यहाँ पे ये जो है, ये जो कॉर्नर है, ये जो ये टेबल का ये कॉर्नर से ये जो फोर एक्स है ना, ये फोर एक्स, हाँ यहाँ तक, ये जो है यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ऐसे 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 जिगल देना है। और जिगल देने के बाद ये जो रॉड है ना, ये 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 जो रॉड है इसमें आपको फायर देना है। हम बतला रहे हैं, बस आप इस चीज़ को फॉलो करना। देखो यहाँ से आपको यहाँ पे फायर देना है, ऐसे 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 ऐसे। हम्म भाई साहब आपका close range fight ना बहुत ज़्यादा तगड़ा हो जाएगा। स्टार्टिंग में आपका अंगूठा दर्द करेगा, उसके बाद में धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। अरे अंगूठा नहीं, आपका गेम प्ले इम्प्रूव हो जाएगा। क्रोसियर हिलना नहीं चाहिए, आप केवल हिलो, जिगल दो बस। क्रोसियर बिल्कुल भी मत हिलने देना। बस स्टार्टिंग में प्रैक्टिस करो। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ये होगा कि इधर उधर इधर उधर हिल जाएगा आपका, जिगल करते करते हिल जाएगा, लेकिन धीरे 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 ना आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा और आप close range fight में मास्टर हो जाओगे। जिगल देते देते फाइट लोगे ना हमेशा। हम्म चलो ये हो गया। ये होने के बाद आपको और एक चीज़ बतला रहे हैं। वैसे हाँ, इस वीडियो में हम ना तीन चीज़ हम बतलाएंगे, बस तीन चीज़ बतलाएंगे, ज़्यादा बतलाने से आप कंफ्यूज हो जाओगे। इस वीडियो में हम तीन चीज़ बतलाएंगे और एक चीज़ यहाँ पे हम बतला दे रहे हैं क्या प्रैक्टिस करना है आपको। ये जो दिख रहा है ना, ये जो फाइव नंबर दिख रहा है, फोर नंबर दिख रहा है, फिर थ्री नंबर दिख रहा है, तो करना क्या है, यहाँ पे आओ, हाँ जिगल देते देते आपको इस चीज़ को फायर दो, लेकिन हाँ आपका क्रोसियर हिलना नहीं चाहिए। हाँ, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आपका एक्यूरेसी बढ़ेगा, निशाना बढ़ेगा एकदम साफ सुथरा।
तो आप ये चीज़ को प्रैक्टिस करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो। पता है ये ना छोटी सी चीज़ है, लेकिन हाँ इस छोटा सा चीज़ के वजह से आप गेम पे हक देते हो। हाँ ये तो हो गया, यहाँ पे भी प्रैक्टिस करना और साथ में इधर भी आप कर सकते हो जिगल देते देते। ये चीज़ हो गया। उसके बाद में लास्ट बहुत ज़्यादा मेन चीज़, और मेन चीज़ ये है ना कि फाइट ले रहे हो, अगला बंदा प्रो है वो भी, मतलब हर बंदा जिसके साथ आप फाइट लोगे वो भी जिगल देगा, वो भी जिगल देगा, आपको भी जिगल देना है और मारना है। तो क्रोसियर उसके मुंडी पे रहेगा, वो जिगल दे रहा है और उसी के तरफ आपका क्रोसियर रहेगा, तब ना वो गिरेगा। तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे आना है, यहाँ पे आने के बाद में ट्रेन पे क्लिक करना है, उसके बाद में स्टैंडर्ड ट्रेनिंग में क्लिक करना है, डिफ़िकल्टीज थ्री में जाना है, कस्टमाइज़ पे जाओ, सिक्सटी मीटर को हटा दो, फोर्टी मीटर को हटा दो, केवल ट्वेंटी मीटर रहेगा और सबसे ऊपर में जो है मैक्स उसको दबा दो और नीचे पे जो मूवमेंट स्पीड है उसको कर दो मैक्स, फिर कर दो स्टार्ट, बस हो गया। फिर ये जो है, ये जो फायर जोन है ना, फायर जोन है ये, हाँ यहाँ से लेके यहाँ तक, बस यहाँ तक ऐसे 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 जिगल देना है ना। ये जो पीला पट्टी है ना इसके बाहर में रह के करना, तब दिखेगा कि हाँ आप कितना जिगल दे रहे हो। और ये जो बंदा है ना ये आपका एनिमीज़ है, बस इसको फायर दो और जिगल दो, बिना जिगल का ना फायर मत देना, ये आदत हो जाएगा आपका फायर देते देते और जिगल देते देते। आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आप मास्टर बन जाओगे इस चीज़ में, close range fight में। तो ये चीज़ आप प्रैक्टिस करते रहो। हम इतना गारंटी के साथ कहते हैं ना कि आपका गेम प्ले इम्प्रूव हो जाएगा, वो भी close range fight का। तो चलो फिर आज के वीडियो में इतना ही, बस आने वाला है प्रो सीरीज़, ऐसे ही प्रो सीरीज़ आएगा जिसमें हम छोटी-छोटी बातें हैं जो कि हम आप लोगों को बतलाएंगे, ट्रेनिंग ग्राउंड से रिलेटेड, गेम से रिलेटेड। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना।